Hello everyone, so welcome back to Theta Gainers again. और आज का वीडियो लर्निंग वाइज बहुत अच्छा होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें मार्केट ने ना आज काफ़ी मौके दिए, ठीक है, और काफ़ी बार लिक्विडिटी क्रश हुआ, मतलब बेसिकली ट्रैप किया गया ट्रेडर्स को बाइंग साइड में भी और सेलिंग साइड में भी कई बार। इंट्राडे वाइज बोल रहा हूँ, not on the positional purpose, but intraday में कई बार ट्रैप हुआ यहाँ पे। तो आज हम पूरा समझेंगे कि ट्रैप सिस्टम कैसा होता है एंड आपको ट्रेड के टाइम पे, मतलब लाइव मार्केट में कैसे आप अपने आप को इस चीज़ से सेफ गार्ड कर सकते हो, ठीक है। आपको समझना पड़ेगा ये चीज़। मैंने वॉल्यूम एनालिसिस वीडियो है एक पुराना, मैंने उसमें आपको ये समझाया था, पर मैं आपको आज ये फिर से एक बार एक्सप्लेन करूँगा, तो वो चीज़ ध्यान से देखना। And we'll discuss Nifty also कि निफ्टी में क्या कैसा चल रहा है। आ, मैंने ये जो अपनी ट्रेड थी ये तो अभी तक वैसे के वैसे होल्ड है, मैं इसको अभी यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता कि पोजीशन क्या है, बट मैं पोजीशन यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा क्योंकि एक्सटीएस सर्वर में कुछ तो दिक्कत है, खुल नहीं रहा है, पर मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करने का ट्राई करूँगा, आपको मॉर्निंग में पता चल जाएगा। मेरे पास बेरिश पोजीशन है दो, निफ्टी और banknifty दोनों की, और एक लिमिटेड लॉस के साथ, बट बेरिश है दोनों, तो वो भी मैं एक्सप्लेन करूँगा, तो लास्ट तक देखना, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो ऑफकोर्स लाइक करना, ठीक है। बिना टाइम पास किए पहले हम ये डिस्कस करते हैं पाँच मिनट में कि banknifty में आज क्या हुआ। पहले तो देखो, मैं आपको सबसे पहले एक बात बता दूं कि banknifty ने आज आफ्टर मतलब you can say after eleven, मतलब इलेवेंथ अप्रैल के बाद आज पहली बार यहाँ पे पंद्रह मिनट में नीचे क्लोजिंग दी है ट्वेंटी ई एम ए के। ट्वेंटी ई एम ए के नीचे आज पहली बार क्लोजिंग हुई है ऑन the मतलब इवनिंग बेसिस, मतलब आफ्टर ट्वेल्व यहाँ पे क्लोजिंग इस टाइम पे हुई है। तो ये एक सिग्निफिकेंट ड्रॉप था इस जगह पे, ठीक है। फिर मार्केट उसके बाद ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया, वो अगर मार्केट में और टाइम होता तो हो सकता है ये नीचे की तरफ ही चला जाता। तो पहले हम पाँच मिनट में जाते हैं और डिस्कस करते हैं, क्योंकि आज मैंने लगभग तीन एंट्री ली है banknifty में, तीन के तीनों मैं एक्सप्लेन करता हूँ। I don't use much E M A, तो ये हटा देते हैं। ये देखो क्या है, आप सबको पता होगा कि मार्केट में ना जब कंजेशन होता है उस चीज़ का मैं लगभग बिगनिंग में इस्तेमाल करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे कि मार्केट ने एक बॉक्स टाइप का बनाया छोटा सा, ठीक है। उसके बाद जब ये रेड कैंडल आई ना, ये वाली, इस रेड कैंडल पे मैंने एक छोटी कॉल सेल पोजीशन ली, वो भी एट द मनी की। एट द मनी मतलब बयालीस तीन सौ की, ये वाली कॉल सेल पोजीशन मैंने यहाँ पे ली, ठीक है। अब इसका भी एक रीज़न था, क्योंकि मैंने इन द मनी में क्यों नहीं बेचा, क्योंकि यू you know कि मेरे पास एक नेक्स्ट वीक की बुलिश पोजीशन है, तो मैं इन द मनी में ना बेच के क्यों मैं फालतू में ज़्यादा वो रिस्क लूँ या कुछ लूँ। मैंने ना आ, बिल्कुल एट द मनी का बेचा कि थोड़ा बहुत भी अगर नीचे की तरफ जाता है तो हम थोड़ा सा भी कवर कर लेंगे, तो बड़ी पोजीशन का लॉस कवर हो जाएगा।
तो यहाँ पे मैंने एक पोजीशन ली। उसके बाद मार्केट ने क्या किया ना, मार्केट ने इस चीज़ को कंटिन्यू नहीं किया, इस रेड कैंडल को कोई आ, वो नहीं दिया भा, भाव यहाँ पे, और मार्केट धीरे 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 कंटिन्यू करके और ये जो मेरा एसएल था यहाँ पे इसको टच कर दिया। मुझे ये ट्रेड यहाँ पे काटनी पड़ी and I took around one point two lakh का एसएल यहाँ पे मैंने लिया, ठीक है। ये पहला एसएल था, यहाँ पे चला गया सीधा इस जगह पे, क्योंकि एंट्री ना थोड़ी यहाँ यहाँ थी, तो ये ऊपर की तरफ जाते जाते मेरे पास सत्ताईस सौ क्वान्टिटी थी, तो अराउंड ये ये लॉस के आसपास चला गया one point two one point three के आसपास। देन दूसरी बार अब क्या हुआ कि ऊपर की तरफ देखो यहाँ पे मार्केट इस जगह पे आने के बाद सस्टेन नहीं कर रहा था बार बार, ये जो विक्स हैं बार बार बन रही है, यहाँ पे फिर सस्टेन नहीं किया। अब क्या हुआ मार्केट में मैंने दूसरी बार जब यहाँ पे ट्रेड आई, ये देखो सेम ट्रैप सिस्टम यहाँ पे भी होता है। मार्केट ने देखो इस जगह पे भी ये यहाँ पे ब्रेक करने का ट्राई किया इस जगह पे, तो मैंने क्या किया, मैंने फिर से एक चांस लिया कि देखते हैं यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ है और ये रेड कैंडल आई है। तो जैसे ही मार्केट ने इसको ब्रेक किया इस रेड कैंडल से, तो मैंने वापस से एक बेरिश पोजीशन बनाई। मैं बेरिश पोजीशन क्यों बना रहा था, क्योंकि मार्केट में अभी ना बहुत ग्रीड चल रही है, मार्केट बहुत लंबे टाइम से ऊपर की तरफ को जा रहा है। तो मैं इंट्राडे में ना जब भी मुझे एक प्राइस एक्शन दिखता है बेरिश वाला, उसमें मैं ट्रेड डालने का ट्राई करता हूँ फ्रॉम अ लोअर क्वांटिटी। तो यहाँ पे मैंने फिर से इस ब्रेक पे, ये वाले ब्रेक पे इस एसएल के साथ मैंने फिर से शेयर सेल पोजीशन डाली इस जगह पे, ठीक है। पर क्या हुआ, मार्केट ने फिर खींच के मार्केट ऊपर की तरफ ले गए, मैंने वापस से इस जगह पे ट्रेड काट दी। ये हो गई मेरी दो ट्रेड। इन दोनों ट्रेड ने मिला के ऑलमोस्ट लगभग तीन के आसपास एसएल ले गए, ठीक है। थर्ड टाइम अगेन मार्केट वापस से इधर ऊपर गई, फिर उसने एक बार में नीचे को खींचा। तो अब क्या हुआ, मेरा आप हमेशा जानते हो, मेरा जब सेलिंग हो या बाइंग हो, मैं हमेशा ये सर्च करता हूँ। मैंने टेलीग्राम पे भी ये चीज़ डाली थी, आपको याद हो, ये देखो टेलीग्राम पे मैंने आ, ये एरिया देखो, ये वो एरिया था जहाँ पे मुझे कॉल सेल के लिए एक पोजीशन मतलब माइंड में थी मेरे। तो <laughs> यहाँ पे मार्केट ने मौका नहीं दिया, तो मैंने क्या किया, जब मार्केट ने फर्स्ट टाइम ये ब्रेक किया तो मैंने हज़ार क्वांटिटी बेची, जब दूसरा ब्रेक किया तो मैंने फिर हज़ार क्वांटिटी, और फिर जो मेरा सत्ताईस सौ का मैजिकल नंबर है, मुझे खुद नहीं पता मैं सत्ताईस सौ क्यों बेचता हूँ, पर सत्ताईस सौ यहाँ पे जब ये वाला ब्रेक कर दिया तो मैंने सत्ताईस सौ क्वान्टिटी हो गई कंप्लीट मेरी, और लगभग मैंने बयालीस हज़ार का जो कॉल था इस बार मैंने ये वाला बेचा, बयालीस हज़ार का कॉल जो मुझे टारगेट लग रहा था इसका कि ये टारगेट आएगा, तो मैं बयालीस हज़ार का कॉल बेचा, लगभग चार सौ तीस रुपये के आसपास था वो, ठीक है। अभी may be running at around three fifty, three fifty, three fifty six के आसपास, थ्री सिक्सटी के आसपास है। ये मैंने बेचा और मार्केट फिर यहाँ से ऊपर गई, नीचे आई और इस जगह पे सेटल हो गई। पर मुझे ये चीज़ बहुत पावरफुल दिख रही है, ये मार्केट ने ऑलमोस्ट ये वाला दिन खा गया और ये वाले दिन के भी लोज को ब्रेक किया मार्केट ने यहाँ पे, ठीक है। मार्केट ऊपर की तरफ आई, फिर नीचे हो गई। अब आप इस चीज़ को पंद्रह मिनट में देखोगे तो क्या हुआ कि मैंने ऑलमोस्ट यहाँ पे thirty five hundred, thirty five, four thousand quantity है मेरे पास बयालीस हज़ार की, जो मैंने शॉर्ट कर रखी है विद अ हेज। हेज क्या बाई किया है मैंने, हेज ऑफ कोर्स ये मैंने हाई लाइन बाई की है फोर्टी फाइव हंड्रेड, बयालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। ये मेरा हेज है और बयालीस हज़ार जो मेरा टारगेट है वो सेल है। आप जानते हो मैं यही स्ट्राइक चुनता हूँ, ये सेल है। चार हज़ार क्वान्टिटी सेल है और चार हज़ार क्वान्टिटी बाई है, ठीक है। ये सुबह आपको उसमें मिल जाएगा स्क्रीनशॉट में, ठीक है। और यहाँ पे मेरा मतलब टारगेट इसलिए भी है कि आप अगर ऑप्शन चेन में जाके देखोगे, मैं अगर ऑप्स्ट्रा खुल जाए, मैं देखो आपको दिखाता हूँ कि वाई आई टुक, ठीक है। दूसरा भी मैं चलो निफ्टी में भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। निफ्टी की ट्रेड तो मेरे पास मॉर्निंग से थी, आप यहाँ पे टेलीग्राम पे चेक कर सकते हो। हम्म, हम्म, हम्म। ये देखो sold few calls in Nifty and fin Nifty. Fin Nifty explain करूँगा, आज बहुत परेशान किया। निफ्टी मेरे पास मॉर्निंग से बेरिश थी, ठीक है। तो ये रहा निफ्टी का चार्ट। निफ्टी में क्या हुआ देखो, ये जो था ना, ये जो मैं banknifty में चाहता था, ध्यान से देखना, ये रहा जो मैं banknifty में चाहता था कि ये इसको फॉलो डाउन करेगा, फॉलो अप दिखाएगा यहाँ पे, वो निफ्टी में दिखाया उसने फॉलो अप। ये देखो निफ्टी में सेम, ये देखो ये लाइन खींची है, यहाँ पे मैंने शो कॉल सेल किए और इसने दिखाया जो मतलब प्रॉपर प्राइस एक्शन वाइज जिसको नीचे जाना चाहिए था वो यहाँ पे हुआ निफ्टी में। तो वो चीज़ कंटिन्यू रखी मैंने। इसमें मेरे पास सत्रह हज़ार पाँच सौ के लगभग छः हज़ार क्वान्टिटी, सत्रह हज़ार पाँच सौ का कॉल, मतलब ये जो मेरा टारगेट है नीचे की तरफ वो कॉल सेल है लगभग छः हज़ार क्वान्टिटी, और हेज भी बाई है सत्रह सात सौ का, ठीक है। ये टारगेट है मेरा, कहाँ गया सत्रह पाँच सौ, एक दो, यहाँ पे आएगा सत्रह पाँच सौ के आसपास, ये मेरा टारगेट है। ये भी बेरिश है, मतलब निफ्टी और banknifty दोनों के मैं बेरिश पोजीशन लेके गया हूँ यहाँ पे, और निफ्टी banknifty से ज़्यादा क्लीन है, निफ्टी banknifty से ज़्यादा क्लीन है। आप देखो, आ, मैं ओपन इंटरेस्ट आपको दिखाऊँ यहाँ पे, आप क्लियरली देख सकते हो क्या हुआ है। ये सत्रह सात सौ का स्ट्राइक है, सत्रह सात सौ के स्ट्राइक में लगभग one point three one C R, लगभग एक करोड़ वन पॉइंट थ्री सी आर का ओपन आई है, ओ आई है यहाँ पे, और जिसमें से चेंज इन ओ आई लगभग पैंतालीस के आसपास है और माइनस बारह lakh put O I change है। इसका मतलब यहाँ से पुट बहुत सारे भागे हैं इस जगह से, सत्रह सात सौ भी सत्रह आठ सौ भी, मतलब सत्रह सात सौ एक काफ़ी हैवी जगह लग रही है जिसको क्रॉस करना बहुत टफ पड़ेगा मार्केट के लिए, ठीक है। यहाँ से सत्रह सात सौ आठ सौ से मार्केट में लोग चेंज करके नीचे की तरफ शिफ्ट कर गए, सत्रह चार सौ पे एंट्री ज़्यादा हो गई है, ठीक है। तो इसका मतलब है जो सत्रह सात सौ का लेवल है इसको क्रॉस करना, देखो मार्केट यहाँ पे शाम के टाइम भी यहीं से पलटी, ये जब एक बजे के आसपास जब यहाँ से तेज़ी से गिरी तो ये वो लेवल था जिसको मार्केट को सस्टेन करना टफ था। You can see in O I also, ठीक है। मैं इतना फॉलो नहीं करता ओ आई, बट यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा ग्रीन एरिया से भरा हुआ है, मतलब प्रेशर बहुत ज़्यादा है निफ्टी के ऊपर फॉर दिस वीक। आप ध्यान से समझो, for this week market overall one day में वीकली में बुलिश है, बट ये जो तीन दिन है अगले, इनके हिसाब से अगर ओपन इंटरेस्ट में देखा जाए तो यहाँ पे बेरिश सेंटिमेंट दिख रहा है, ठीक है। आप सेम चीज़ banknifty में देखोगे, ये देखो यहाँ पे भी आज ऐसा हुआ है कि कॉल्स काफ़ी ऐड हुए नियर द बयालीस पाँच सौ, बयालीस चार सौ, बयालीस तीन सौ में काफ़ी कॉल्स ऐड हुए हैं। एंड जो लास्ट का जो मूव था वो भी यही दिखाता था, ठीक है। तो मैंने दो चीज़ें ली, निफ्टी की ट्रेड मैंने एक भी बार चेंज नहीं की, वैसे का वैसे ही रखा। banknifty में जो थर्ड ट्रेड थी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। थर्ड ट्रेड मैंने इस एरिया में एंटर किए हाफ हाफ करके धीरे धीरे, और उसको मैं सीधे होल्ड करके ले गया हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरी ट्रेड है हमारी जो सत्ताईस तारीख की बुलिश है, क्योंकि मैंने इसको पंद्रह दिन के बुलिश व्यू के हिसाब से बनाया। अब आप देखो कई लोग क्या होता है ना, कई लोग इस चीज़ में कंफ्यूज रहते हैं कि बंदे ने बुलिश पोजीशन भी बनाई है और इंट्राडे में सेल कर रहा है। देखो मैंने एक बुलिश पोजीशन बनाई है जिसमें ऊपर की तरफ प्रॉफिट है, लेकिन अगर मार्केट नीचे को गई तो मुझे लॉस होगा। आप बात को समझो, अगर मार्केट नीचे को गई तो मुझे लॉस होगा। तो जब भी मार्केट नीचे को जाएगी तो मैं एक ऑप्शन ढूंढूंगा कि कम क्वांटिटी में मैं मार्केट में शॉर्ट पोजीशंस ले सकूं, जिससे मेरा जो ये लॉस है नीचे की तरफ का ये मुझे ना झेलना पड़े। आप बात समझ रहे हो। तो अगर मार्केट यहाँ से गिरेगी तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ आई तो मेरे पास एक बड़ा प्रॉफिट है सत्ताईस तीस लाख का। तो क्या होगा, जो मेरी बेरिश पोजीशंस हैं वो भी हेज्ड हैं पूरी की पूरी, तो उसमें मुझे इतना लॉस नहीं होगा जितना कि ये मुझे कवर अप में प्रॉफिट दे देगा, और मेरा जो मेन ट्रेड है चार सौ लॉट का वो विन हो जाएगा। तो मैं आ, क्या होता है ना कि आपको डाइवर्सिफाई करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि आप एक साइड का व्यू लेके बैठ सकते हो। आपने एक बेरिश पोजीशन ली है, बट मैं बोल रहा हूँ कि ये तीन दिन के लिए, तीन दिन या दो दिन के लिए, इस एक्सपायरी के लिए मान लो, तो इस एक्सपायरी में अगर हम बेरिश हैं तो मैंने नेक्स्ट एक्सपायरी के लिए इसी वजह से सत्ताईस तारीख की बुलिश पोजीशन डाली थी। मैं इस वीक की इसलिए भी नहीं डाल रहा था क्योंकि मुझे एक पुल बैक और साइडवेज मार्केट का एक चांस दिख रहा था। तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, आप थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान से समझना कि लगभग एक बैकअप ट्रेड होती है ना, तो इंट्राडे में we are playing backup of this trade, clear, okay. तो जब भी आ, मौका मिले, जब भी प्राइस एक्शन ऐसा दिखाए, तब मैंने शॉर्ट ट्रेड्स लेने का ट्राई किया। अब देखो निफ्टी तो दो दिन से सिर्फ बेरिश ही है। निफ्टी में आज तक मुझे, आप मुझे बताओ कहाँ पे आपको ऐसा लगा कि काफ़ी बुलिश है। कल भी ओपन हुआ था, कल भी वो सेलिंग पोजीशन के लिए ही था, आज भी ओपन हुआ सीधे सेल हो गया। तो निफ्टी में मुझे वैसे भी स्ट्रेंथ नहीं दिखी for a shorter period of time. Same आज banknifty में कल थी, पर आज banknifty ने लास्ट में ये जो ब्रेकडाउन किया ना, banknifty आज अभी तक रिसेंटली लास्ट में कभी भी डाउन साइड में क्लोज नहीं हुई लगभग दस दिन से, ठीक है। आज पहली बार वो डाउन साइड में क्लोज हुई है, मतलब बियर्स लोग विन करके गए हैं। तो अब ये देखना पड़ेगा कल बियर लोग क्या करते हैं, ठीक है। अब लेकिन मैंने ट्रेड बना रखी है बेरिश, वो आपको मॉर्निंग में देखने को मिल जाएगी टेलीग्राम channel पे। आप अगर टेलीग्राम channel पे नहीं हो Theta Gainers के तो आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हो। आपको इंटरडे रिलेटेड ऐसे चार्ट्स वगैरह ये सब देखने को मिल जाएंगे टाइम टू टाइम, जैसा भी मार्केट में चलेगा। मैं मॉर्निंग में ऐसे चार्ट्स डालता हूँ कि इसके ऊपर पुट सेल, इसके नीचे call sell and this is no trade zone. तो ये चार्ट्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। If you are interested in intraday आप यहाँ पे टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। ओके, तो अभी बात करते हैं कल के लिए। अब ये ट्रेड मैंने एक्सप्लेन कर दी, इसमें ऊपर की तरफ देखो चार लाख का प्रॉफिट होगा, थ्री सेवेंटी सेवन दिखा रहा है। एक दिन और बीत जाएगा तो ये चार बीस के आसपास, क्योंकि थीटा कितना है इसका, थीटा फाइव एट फाइव वन और वीगा माइनस थर्टी, तो यही कुछ दस हज़ार ज़्यादा और कुछ ऐड हो जाएंगे, ठीक है। अगर मार्केट ऊपर की तरफ गई तो हमें और डीके मिल जाएगा इन दस हज़ार क्वान्टिटी में जो दोनों सेल हैं, ठीक है। तो ऊपर की तरफ जाने पे अगर हमें जो हमारी शॉर्ट टर्म में जो बेरिश पोजीशन है वो कवर अप हो जाएंगी, दोनों एक दूसरे को संभाल लेंगे, ठीक है। तो कहाँ गए, कहाँ गए हम, चलो तो पहले हम कल की बात करते हैं, स्विंग्स की बात करेंगे। ये देखो banknifty ने ये क्रिएट किया, मेरे पास बेरिश पोजीशन है, यहाँ गई और ये आई। अब बेसिकली ये जो पार्ट है ना, that is forty two three fifty in spot. अगर मार्केट इसको क्रॉस करेगी ना, इसको वापस से ऐसे क्रॉस कर जाएगी ऊपर की तरफ, तो we will be going to like, हम फिर से साइडवेज उसमें घुस जाएंगे, जो साइडवेज पार्ट है। बट इसको अगर क्रॉस नहीं किया, मार्केट फ्लैट खुली और नीचे आई, तो सीधे बेरिश पोजीशन है वो मेरे पास ऑलरेडी है, तो मुझे ट्रेड डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं इसको इस टारगेट के लिए जाऊंगा, बयालीस हज़ार के टारगेट के लिए, क्योंकि बयालीस हज़ार में काफ़ी पोजीशंस बची होंगी लोगों की, ठीक है। ओके, अगर मार्केट डायरेक्ट गैप अप खुल गई तो फिर बुलिश होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ना बहुत सारे बेरिश पोजीशंस होंगे मार्केट में ऑलरेडी, और मार्केट डायरेक्ट गैप अप खुल गई तो ये सारे के सारे फंस जाएंगे। तो आपको यहाँ पे डायरेक्ट बुलिशनेस देखने को मिल सकती है अगर मार्केट बयालीस चार सौ या उसके ऊपर खुली तो, ठीक है। यहाँ पे सेल के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। अगर मार्केट गैप डाउन खुली तो मुझे लगता है सेल ऑफ कंटिन्यू रहेगा और नीचे की तरफ मार्केट डायरेक्टली जा सकती है, ठीक है। तो फ्लैट और गैप डाउन खुली तो मार्केट नीचे है, मार्केट सीधा गैप अप खुली तो ही ऊपर जा सकती है। अगर यहाँ पे फ्लैट खुली तब भी प्रेशर बेरिशनेस में बना रह सकता है, ओके, ठीक है। अब मैं बताता हूँ मुझे कैसे पता था कि ये एक बड़ा मूव होगा। ये चीज़ आपको आ, समझनी पड़ेगी कि ट्रैप कैसा होता है। देखो मार्केट ने एक बार ऊपर की तरफ जाने का ट्राई किया, यहाँ पे विक बन रही है, वापस से जाने का ऊपर ट्राई किया, फिर से रेड कैंडल्स बनी यहाँ पे। मार्केट ने वापस से ऊपर जाने का ट्राई किया, यहाँ पे मार्केट ना थोड़ा ऊपर ज़्यादा खिंच गई। तो आप ध्यान से देखो यहाँ नीचे वॉल्यूम है, और एक बात बताओ मुझे, छोटी सी कैंडल है और इतनी बड़ी वॉल्यूम है जो कि रिसेंटली इतनी देर से नहीं आ रही थी, ग्यारह से एक बजे के बीच में, जहाँ पे इससे बड़ी कैंडल्स थी, इस कैंडल से बड़ी कैंडल यहाँ पे देखने को मिल रही है, पर वॉल्यूम इतनी बड़ी नहीं है। तो यहाँ पे वॉल्यूम बड़ी है, इसका मतलब क्या है कि ये जो ग्रीन कैंडल थी ना, इसमें लोगों ने ब्रेकआउट एंट्री लेने का ट्राई किया। क्या किया यहाँ पे मार्केट में लोगों ने? ब्रेकआउट एंट्री लेने का ट्राई किया आ, कि मार्केट में ब्रेकआउट हो गया, चलो अब बाई करते हैं। तो ये एंट्री लेने का ट्राई किया और ये ट्राई डायरेक्ट नेक्स्ट कैंडल में ही फेल हो गया।
ठीक है। अब देखो ध्यान से बताओ मुझे, ध्यान से सोचना कि अगर आपने इस कैंडल पे ट्रेड ली है तो आपका एसएल क्या होगा? कुछ का ये होगा और कुछ जो थोड़े और लंबा एसएल ले सकते हैं तो ये, ये दो एसएल होंगे, करेक्ट है? मतलब ये कैंडल और ये कैंडल का लो, ये दोनों एसएल होंगे। तो जब पहली बार मार्केट ने ये ब्रेक किया ना, ये ब्रेक किया तो क्या हुआ, ये जो यहाँ पे लोग एंटर हुए ये इतने सारे, ठीक है, इन ये सब ट्रैप हो गए इस कैंडल पे। दूसरी कैंडल में ये लोग भी ट्रैप हो गए। तो इसका मतलब है जितने भी लोग यहाँ पे एंटर हुए थे वो सबके सब फेल हो गए कहाँ पे, इन तीन कैंडल के अंदर। तो इसका मतलब यहाँ पे बेरिश पोजीशन इन्हीं तीन कैंडल में क्रिएट हो गई थी। अब ये सब के सब ट्रैप हो गए हैं तो ये जल्दी जल्दी अपना बुरिया बिस्तर समेटेंगे, और जब ये जल्दी जल्दी समेटेंगे तो इन तीन के बाद बड़ी बड़ी कैंडल बनेंगी, और बिल्कुल वही हुआ। इन तीन के बाद जैसे ही उन्होंने समेटना शुरू किया, यहाँ पे बड़ी बड़ी कैंडल्स बनी और मार्केट ने जल्दी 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 लगभग बयालीस पाँच सौ से बयालीस डेढ़ सौ का लो टच कर दिया विद इन you can say कितना, बीस मिनट, बीस से पच्चीस मिनट में मार्केट ने लो टच कर दिया था, ठीक है। अब क्या हुआ, ये लो टच करने के बाद ये जो ऊपर ये इतना आया ना, एक तरीके से फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट आपको दिख रहा है, ये इस वजह से भी है क्योंकि मार्केट में कई लोग ना आ, क्या बोलते हैं, ओवरनाइट होल्ड करके जाने को रेडी नहीं है बेरिश पोजीशन, क्योंकि मार्केट में लॉन्ग टर्म का जो व्यू है वो बुलिश चल रहा है। तो कई लोग ने ट्रेड को बुक करने पे बिलीव किया, तो ये प्रॉफिट बुकिंग का आपको यहाँ पे वो दिख रहा है, क्या बोलते हैं। पर एट द एंड फिर से वही हुआ, मार्केट फिर से यहाँ से जाके नीचे की तरफ क्लोज हो गई। मतलब आज हावी कौन है, बियर्स आज हावी है। क्लियर, ओके। तो ये ट्रैप सिस्टम है, ये आपको समझना पड़ेगा। ये ब्रेकआउट्स पे दिखता है। ये ऐसी सेम चीज़ मैंने आपको पहले भी समझाई है एंड सेम एरिया में समझाई है। आपको देखना है, मैं आपको ध्यान से देखो याद दिला देता हूँ, आप सब लोग भूल गए होगे, पर देखो ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, मैं फिर से याद दिलाता हूँ। ये रहा देखो, सेम सेम एरिया में ये रहा, ये देखो ये एरिया था, ये ये रहा देखो बॉक्स, ठीक है। अब जब मार्केट ऊपर की तरफ गया ना तो मार्केट में एंटर करते हैं लोग, क्यों? क्योंकि ये ब्रेकआउट हो गया, ब्रेकआउट हो गया। पिछले दिन भी बुलिश पोजीशन थी, पर मार्केट जैसे ही यहाँ से नीचे आया क्या हुआ, बेरिश, और उसके बाद ये जो एसएल थे दोनों, ये जैसे ही गए मार्केट बूम। उसके बाद मार्केट ने सेम जैसे आज का रिवर्सल था उतना ही लंबा रिवर्सल दिखाया, बट उसके बाद देन अगेन कंटिन्यू। तो बिल्कुल सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न आपको देखने को मिला है, वो भी सिमिलर काइंड ऑफ एरिया बयालीस हज़ार के आसपास। क्लियर? तो मुझे लगता है मैंने समझा दिया, बट आप एक आ, मेरा एक वीडियो है वॉल्यूम एनालिसिस के ऊपर, आ, उसको आप देख सकते हो, आपको उसमें बराबर समझ में आएगा मैं क्या समझाना चाहता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ओके। तो banknifty समझ आया। banknifty में कल का मूव मेरा क्या है, शॉर्ट में वापस से समझा देता हूँ। फ्लैट खुली और ऊपर को गई तो मैं एज सच कुछ नहीं करूँगा, अपनी जो बेरिश पोजीशन है उनको काट दूंगा, ठीक है। इसके ऊपर ही बुलिश जाने का सोचूंगा, बट वो भी मुझे जाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि मेरे पास एक ऑलरेडी पोजीशन है, ठीक है। अगर फ्लैट खुला और नीचे की तरफ गया तो मेरे पास ट्रेड ऑलरेडी, मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर गैप डाउन खुला तो सीधे नीचे जाएगा, गैप अप खुला तो सीधा ऊपर जाएगा। क्लियर है? ओके।
अब चलते हैं निफ्टी पे। निफ्टी I don't know, देखो निफ्टी का banknifty जैसा बिल्कुल हाल नहीं है, निफ्टी ऑलरेडी बेरिश है, ठीक है, पर यहाँ पे बहुत ही क्लियर कट स्विंग्स हैं, बहुत ही क्लियर कट स्विंग्स मतलब ये देखो आज के मार्केट का ये जो स्विंग है ना, मतलब सत्रह हज़ार सात सौ ग्यारह, ये जो स्विंग है इसको मार्केट ने क्रॉस किया तो मार्केट बुलिश हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहीं पे हाईएस्ट ओआई भी है, यहीं पे स्विंग है, दोनों चीज़ें इसी जगह पे, तो मार्केट ने अगर इसको क्रॉस किया तो हमें बुलिश जाना पड़ेगा। बट टिल then जब तक मार्केट इसके ऊपर नहीं जाती है, इवन चाहे वो गैप अप से जा रही हो, चाहे फ्लैट खुलने के बाद जा रही हो, मार्केट जैसे भी इसके ऊपर जाएगी we will be bullish. But जब तक मार्केट इसके नीचे है ना, ये बात समझ लेना कि मार्केट में नीचे की तरफ का मूव आने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे अभी मैंने आपको ओआई में दिखाया, ओआई में मार्केट में निफ्टी ज़्यादा बेरिश दिख रही है banknifty से। क्लियर है? तो मैं फिर से शॉर्टकट में समझाता हूँ। मार्केट अगर गैप अप खुली सत्रह हज़ार सात सौ के आसपास, तो यहाँ पे आपको प्राइस एक्शन देखना है, इसके ऊपर सीधा बुलिश है, ठीक है। मार्केट अगर गैप अप की जगह फ्लैट खुली और प्राइस एक्शन के बाद ऊपर को गई तब भी बुलिश है, फ्लैट खुली नीचे को आई सीधा बेरिश, गैप डाउन खुली तो, तो डायरेक्ट बेरिश, बिल्कुल क्लियर कट, कोई कंफ्यूजन नहीं, ठीक है। ओके चलो, तो ये रहा कल का एनालिसिस, आज का एनालिसिस और आज की ट्रेड्स भी मैंने बता दी। ये जो ट्रेड है इसको कैसे संभालना है ये भी है। मार्केट अगर ऊपर की तरफ गई ना तो समझ लो कि मार्केट में बुलिशनेस तो है ही, बट मार्केट बहुत लंबे टाइम से ऊपर आ रहा है, तो एक रिट्रेसमेंट बाकी है। तो अगर मार्केट ऊपर जाएगी ना तो मैं इस पुट को ऊपर खींच लूँगा जिससे ये लॉस कम हो जाए। अगर मार्केट ऊपर गई तो ये चीज़ भी आपको कहाँ देखने को मिल जाएगी, ये आपको टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे लर्निंग और इन्फॉर्मेशन के लिए काफ़ी सारा जगह है, ठीक है। चलो टाटा बाय बाय, और अभी के लिए थैंक यू। और वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें। Done, thank you.